इंडिया वर्सेस श्रीलंका का 3rd ODI match खेला जाएगा और इसके बाद अभी कुछ महीने तक इंडिया का मैच नहीं है। तो भाई ये आखिरी मैच है। और एक बात और बता दूं, अगर ये मैच टीम इंडिया हार जाता है तो सीरीज हार जाएगा, अगर टीम इंडिया ये मैच जीतता है तो ड्रॉ हो जाएगा। अब बोलोगे क्यों? क्योंकि पहला मैच टाई हुआ था, दूसरा मैच श्रीलंका ने इंडिया को बहुत बुरी तरीके से हराया और ये तीसरा और आखिरी मैच है। अगर ये मैच इंडिया जीतता है तो मैच ड्रॉ हो जाएगा और अगर टीम इंडिया ये मैच हार जाता है तो श्रीलंका सीरीज जीत जाएगा। मतलब अगर आप T20I देखोगे ना, बहुत T20I का बदला ऐसे बदला लेगा हम लोग कभी सोचे भी नहीं थे। विराट कोहली भाई साहब दो मैचों से एकदम पूरी तरीके से फ्लॉप है, लेकिन आज के मैच में फ्लॉप नहीं रहेगा और आज आपको विराट कोहली ही जिताएगा। उसके बाद अगर आप देखोगे तो और रोहित शर्मा के अलावा कोई बैट्समैन चल नहीं पा रहा है। तो इंडिया का ना हालत ख़राब हो गया ओडीआई में। लोगों को लग रहा था कि विराट कोहली और रोहित शर्मा आने के बाद श्रीलंका को ऐसी मतलब मात देगा, वन साइडेड श्रीलंका को हराएगा, बट जस्ट उल्टा देखने को मिल रहा है। T20I में जब विराट कोहली और रोहित शर्मा नहीं था तब आपने देखा होगा श्रीलंका का इतना बुरी तरीके से हार हुआ। यहाँ पे जस्ट उल्टा, इंडिया का इतना इतना बुरी तरीके से हार, वो भी श्रीलंका जैसी टीम के साथ। तो आज का मैच ना बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। मतलब आज नहीं, 7 तारीख का जो मैच है वो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। वीडियो देखना, मज़ा आ जाएगा ग्रैंड लीग जीतने में। वैसे अगर आप देखोगे सेकंड जो ओडीआई में मैंने प्रेडिक्शन दिए थे तो कुछ हमारे बहुत अच्छे गए, जैसे निशांका मैंने पूरी तरीके से बोला था, चाहे वो फर्स्ट इनिंग बैटिंग करे या सेकंड इनिंग बैटिंग करे, पाथुम निशांका फ्लॉप होगा तो होगा। 82% सिलेक्शन था, मैं कंफर्म आपको बताया था निशांका फ्लॉप होगा, तो पाथुम निशांका फ्लॉप था। उसके बाद मैंने अर्शदीप सिंह के बारे में बताया था कि अर्शदीप सिंह फ्लॉप रहेगा। अब क्यों अर्शदीप सिंह फ्लॉप रहेगा उसका मैं लॉजिक भी बताया था कि वो पावर प्ले में 2 से 3 ओवर या 4 ओवर बॉलिंग फेंकेगा, उसके बाद उसको बॉलिंग नहीं मिल पाएगा। अगर मिलेगा भी ना तो शायद लास्ट लास्ट में उतने विकेट वो नहीं ले पाएगा जितना विकेट स्पिनर लेगा। और मैं ग्राफ के अकॉर्डिंग आपको समझाया भी था कि स्पिनर का बोलबाला इस पिच पे बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा। हालांकि जब मैं स्मॉल लीग टीम बनाया वहाँ पे मैं वो चीज़ इम्प्लीमेंट नहीं कर पाया था, लेकिन आपको थर्ड T20I match में ना स्मॉल लीग ग्रैंड लीग सारा आपको वन साइड जीत के दिखाऊंगा। ग्रैंड लीग भी जीतूंगा क्योंकि ग्रैंड लीग भी खेलने वाले हैं और मैं पहले ही 11 टीम बना के ग्रैंड लीग मैं देखो या तो 6 टीम से ग्रैंड लीग खेलता हूँ या तो 11 टीम से खेलता हूँ। इससे ज़्यादा मैं कभी भी 20 टीम तो भाई मेरे से नहीं हो पाता है और मैं मैक्सिमम 6 टीम से ही ग्रैंड लीग जीतता हूँ। आपने आईपीएल में देखा होगा मैंने दो दो बार ग्रैंड लीग जीता, एक बार 23 लाख और एक बार कुछ 12 लाख, और दोनों बार मेरा सिर्फ 6 टीम, 6-6 टीम से ही मैं जीता हूँ और टीम नंबर 3 या 4, यही दोनों मेरा वर्क करता है। तो वीडियो बहुत ही मज़ा आने वाला, वीडियो को पूरा देखना, मज़ा आएगा। और हाँ, अगर आप हमारे Telegram से नहीं जुड़े हो तो Telegram से जुड़ जाना। Telegram का लिंक वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में आपको पिन करके दे दूंगा। वीडियो के फर्स्ट कमेंट बॉक्स में Telegram का लिंक पिन करके दे दूंगा, क्लिक करके ज्वाइन हो जाना। और एक और बात आपको बताता हूँ, आप स्कैन करके और सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो @kumar508TFC। जब आप ये सर्च करोगे ना @kumar508TFC, तो आपको 3.75 लाख के आसपास Telegram चैनल दिखा देगा, उसमें जाके ज्वाइन हो जाना, ठीक है। गिवे आपके लिए है और हो सकता है ये आखिरी गिवे हो, तो जितना हो सके बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करो, क्योंकि हो सकता है कि कुछ दिन वीडियो 15 दिन या एक महीना वीडियो ना आए, क्योंकि इंडिया का मैच है नहीं। और आपको पता है कि मैं इंटरनेशनल मैचेस का ही वीडियो बनाता हूँ मैक्सिमम। अभी तो वैसे बहुत सारा लीग चल रहा है, 100 मेंस 100 वीमेंस, बहुत सारा लीग चल रहा है, लेकिन इंटरनेशनल मैचेस अभी बहुत दिन तक नहीं है। तो आएगा इंटरनेशनल मैचेस का तो वीडियो आपको मिलेगा मेरे चैनल पे, ठीक है। ऐसे नॉर्मल मैचेस का वीडियो शायद आपको ना मिले, तो हो सकता है ये आखिरी गिव है, पार्टिसिपेट करो। 4 लोगों को मैं विनर बना रहा हूँ, ठीक है, जिसको मिलेगा स्मार्ट वॉच। स्मार्ट वॉच सारे कैंसिल कर दिया हूँ मैं, बोट का एयर ड्रॉप कर दिया हूँ, ठीक है। चारों के चारों बोट का एयर ड्रॉप मिलेगा, स्मार्ट वॉच किसी को नहीं मिलेगा, बोट का एयर ड्रॉप मिलेगा, ठीक है, आखिरी वाली वीडियो में। तो आप लोग पार्टिसिपेट करो और एयर ड्रॉप जीतो। और सेकेंड ODI में जो जीता था विनर, उसका नाम बता देता हूँ। उस भाई का नाम है PK Lunia. जबरदस्त प्रिडिक्शन कुमार भाई, अटूट रिश्ता, और भाई साहब अच्छी बात है। उसके बाद स्वाति राजपूत करके है, UHIS, आपका प्रिडिक्शन बहुत ही अच्छा होता है। और उसके बाद यहाँ राजेश कुमार PX7SF, Kumar भाई आप ग्रेट हो, मैं आपके सारे वीडियो देखता हूँ, ठीक है, पर बहुत मेहनत करते हो, जय हिंद जय भारत। तो ये जीता है बोर्ड का एयर ड्रॉप। और उसके बाद यहाँ पे देखो कौन कौन चाहता है कुमार भाई का चैनल नंबर 1 बने, तो ये भाई भी जीता है बोर्ड का एयर ड्रॉप। इसका नाम है मनी कुमार EL3WWW, sorry दो बार W है, ठीक है। तो आप लोग क्या करना, जो लोग विनर हो वो अपने कमेंट के जस्ट अपने कमेंट के नीचे अपना फोन नंबर डाल देना, ऐसे डालना, नहीं सॉरी ऐसे नहीं डालना, ऐसे लिखना NINE, ऐसे लिखना, ठीक है। ऐसे में वर्ड में लिख के और डाल देना, फिर स्पेस डाल के FOUR, फिर स्पेस डाल के 3, जो भी है THREE, ऐसे करके, ठीक है।
TWO2 ऐसे करके आपको डालना है। हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगा, आपसे आपका एड्रेस लेगा और आपके घर कोरियर पहुंच जाएगा। ना कोरियर चार्ज आपसे लेते हैं, ना प्रोडक्ट का चार्ज लेते हैं आपसे, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। टीम भी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, Telegram पे जो टीम देते हैं वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, ठीक है। तो हम आपसे कुछ भी नहीं लेते हैं, तो किसी को भी एक रुपया देने की जरूरत नहीं है। वेन्यू की बात कर लेते हैं, ये मैच कोलंबो में खेला जाएगा। एकदम बिल्कुल स्पिन टू विन, स्पिनर को पूरे यहाँ पे भर भर के विकेट मिलता है, भर भर के विकेट मिलता है। तो जैसे मैंने आपको बता ही दिया, बैटिंग थोड़ा सा लेकिन उसके प्लस स्पिन। मैं आपको यहाँ पे लिख के भी पिछले आप सेकंड ODI match का आप वीडियो देख लेना, सेम टू सेम ऐसे ही लिखा था। और ग्राफ के अकॉर्डिंग भी आपको समझा दे रहा हूँ। सिंपल सी बात है, ऐसे ग्राफ बनेगा, ठीक है, जिसमें कि बैटिंग को 50% हेल्प मिलेगा आज, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो लगभग लगभग 35% स्पिन डिपार्टमेंट को हेल्प मिलेगा, 15% फास्ट बॉलर बस। लेकिन स्पिनर को यहाँ पे बहुत ही दबा के हेल्प मिलता है। यह है बैटिंग डिपार्टमेंट, यह है स्पिन डिपार्टमेंट, यह है फास्ट बॉलर। अगर आप 4 मैच का रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं, सॉरी 10 मैच का रिकॉर्ड, जिसमें कि स्पिनर को 56% विकेट मिला है, 79 विकेट, और 44% पेसर्स को विकेट मिला है। पहले यहाँ पे पेसर्स विकेट लेता था, लेकिन अभी फिलहाल देखोगे ना कोलंबो का जो पिच है ना, एकदम बिल्कुल, मैं आपको पिच रिपोर्ट भी Telegram पे देता हूँ, जाके देखना पिच रिपोर्ट जाके चेक करना। Telegram का लिंक आपको वीडियो के फर्स्ट कमेंट बॉक्स में पिन करके दे दूंगा। अगर टोटल ODI matches देखोगे, यहाँ पे 137 मैचेस खेला गया है, जिसमें कि फर्स्ट बैटिंग करने वाला 80 बार, सेकंड बैटिंग करने वाला 56 बार जीता है, ठीक है। और यहाँ पे जो एवरेज है 242 का एवरेज रिकॉर्ड है। इंडिया ने यहाँ पे 375 रन बनाए थे इसी वेन्यू पे, पता नहीं अब कब बनाएगा, अभी तो भाई 200-250 के आसपास निपट जा रहा है। और स्कोरिंग पैटर्न के अकॉर्डिंग वही 200 से लेकर 250 के बीच में और 250 से लेकर 300 के बीच में यहाँ पे सबसे ज़्यादा रन बना है। अगर हम 4 मैच की रिकॉर्ड की बात करते हैं तो भाई देखो, 4 अगस्त को मैच हुआ। ये मैच किसी ने नहीं सोचा होगा कि भाई साहब श्रीलंका 240 रन बना के भी जीत जाएगा। टीम इंडिया को 208 रन पे ऑल आउट कर दिया। इतना रन तो भाई सिर्फ 20 ओवर में बना लेता है टीम इंडिया। आपने देखा होगा 20 ओवर में इतना रन बना लिया था, लेकिन बताओ जब 50 ओवर में भी इतना रन नहीं बना पा रहा है, और उसका करामत सिर्फ एक बॉलर ने भाई जो तबाही मचाया ना, आगे हम बताएंगे आपको। श्रीलंका 32 रन से ये मैच जीता था, जिसमें कि स्पिनर को भाई साहब यहाँ पे विकेट मिला है, 15 विकेट स्पिनर को मिला है, और पेसर्स को सिर्फ एक विकेट, सिर्फ एक विकेट। और बैटिंग डिपार्टमेंट ने बैटिंग डिपार्टमेंट भी ठीक ठाक किया है, ठीक ठाक ही किया, लेकिन स्पिनर को यहाँ पे विकेट मिला है। उसके बाद 2 अगस्त 2024 को मैच हुआ भाई श्रीलंका वर्सेस इंडिया के बीच में। ये भी यहाँ पे भी इंडिया बहुत अगर देखोगे ऑल आउट हुआ है, ज़्यादा इंडिया का ही विकेट गिरा है, श्रीलंका का 8 विकेट गिरा था, जिसमें कि मैच ड्रॉ हुआ था। और अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो भाई यहाँ पे भी स्पिनर ने दबा के विकेट लिया, लगभग 13 विकेट स्पिनर को मिला है और पेसर्स को कम से कम यहाँ पे पेसर्स को 5 विकेट तो मिला है, यहाँ पे तो पेसर्स को सिर्फ 1 विकेट मिला है। तो अभी जो 2 मैच हुआ है ना, दोनों मैचों में कुछ इस तरह स्टोरी था, आपके सामने है स्टोरी, देख लो भाई, जिससे कि आपको ग्रैंड लीग टीम बनाने में बहुत मदद मिलेगा। 17 सितंबर 2023 को मैच हुआ था, यहाँ पे पेसर्स को सिर्फ विकेट मिला था, स्पिनर को बिल्कुल विकेट नहीं मिला था। ये एकदम बिल्कुल अलग तरीके से मैच था। और यहाँ पे जो विकेट लिया था वो सिराज ने लिया था 6 विकेट, जो कि एक रिकॉर्ड बनाया था। और वो रिकॉर्ड कहाँ चला गया कुछ समझ में नहीं आ रहा। सिराज एक विकेट से ज़्यादा ले नहीं पा रहा है, वो भी पावर प्ले में विकेट लेता है, उसके बाद सिराज को विकेट मिल नहीं रहा है। तो भाई साहब एकदम जो पुराना जो स्टोरी है ना उसका एकदम बिल्कुल उलट फेर स्टोरी अब रचा जा रहा है एक अलग तरीके से। 15 सितंबर 2023 को मैच हुआ था बांग्लादेश वर्सेस इंडिया के बीच में। यहाँ पे भी देखोगे तो भाई साहब यहाँ पे बांग्लादेश जीता है और यहाँ पे भी पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिला है। यहाँ पे देखोगे पेसर्स ने 6 और 5 11 विकेट लिया है और स्पिनर को सिर्फ 6 विकेट। तो एक चीज़ नोटिस करो कि पहले जो मैच होता था वहाँ पे पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिलता था, स्पिनर को भी मिलता था विकेट। यहाँ पे तो स्पिनर को बिल्कुल नहीं मिला है, लेकिन यहाँ पे मिला है। लेकिन अभी जो 2 मैच हुआ है ना, यहाँ पे स्पिनर इतने विकेट ले रहा है आप सोच भी नहीं सकते। इस मैच में देख लो जो 4 तारीख को अभी रिसेंटली सेकंड ODI हुआ, वहाँ पे 15 विकेट तो सिर्फ स्पिनर ने लिया है और सिर्फ एक ही विकेट मिला फास्ट बॉलर को। ठीक है, तो स्पिनर का ग्राफ थोड़ा बढ़ गया है, 34 विकेट स्पिनर को मिला है, 27 फास्ट बॉलर। और फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग के मुताबिक स्पिनर सेकंड इनिंग में दबा के विकेट ले रहा है फर्स्ट इनिंग के मुताबिक, और फर्स्ट इनिंग में पेसर्स विकेट लेता है। इस मैच के बारे में ना ही बात करो तो बेटर है भाई। ये मैच क्या ही बोले, इंडिया के लिए भी एक डार्क था, मतलब क्या ही बोले, इंडिया कोई सोचा भी नहीं होगा कि श्रीलंका के साथ रोहित शर्मा विराट कोहली आने के बाद इस तरीके से हारेगा। लेकिन फिर भी हम एनालिसिस करते हैं क्योंकि हमें टीम बनाना है और हमें तो फैंटेसी खेलना है, हमें ग्रैंड लीग जीतना है, तो समझो थोड़ा सा आसानी तरीके से। अब इसका फर्नांडो जो है वो 40 रन का पारी खेलता है, सबसे ओपनिंग करता है टीम श्रीलंका, टॉस जीत कर ओपनिंग करता है। अब इसका फर्नांडो 40 रन का पारी खेलता है, और पाथुम निशंका 0 पे आउट हो जाता है, ठीक है, 0 1 2 जो भी हो उसके बीच में आउट हो जाता है। जबकि इसका सिलेक्शन था 9%, उसका सिलेक्शन था 82%, जो हमारा प्रेडिक्शन भी बहुत अच्छा काम किया। उसके बाद कुशल मेंडिस 30 रन 25 रन, असलंका 40 रन बनाया कमिंडू मेंडिस जो कि 6-7 नंबर पे बैटिंग करने आता है, और दुनित जो कि दोनों मैचों में बढ़िया खेला, ये लिसन है। उसके बाद आता है जेफरी के बारे में। जेफरी वंडरसे, ये एक ऐसा बॉलर आता है जो कि एकदम पूरे टीम इंडिया को धाराशाही कर देता है, लगातार 6 विकेट लेता है, 6 विकेट। उसके बाद 3 विकेट चरित असलंका, ठीक है, ये तो है ही, ये तो पिछले मैच में भी 3 विकेट लिया था, 2 विकेट, तो 3 विकेट असलंका और 6 विकेट लेता है जेफरी वैंडरसे जो कि स्पिनर है। और वहां पे यहाँ पे हमारे स्मॉल लीग में यहाँ पे थोड़ा सा मेरे से मिस्टेक हुआ, उसके लिए मैं सॉरी बोलता हूँ। देखो मैं ना स्टूडियो शिफ्ट कर रहा हूँ दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली में नहीं मतलब नोएडा में। और वहाँ पे क्या है, वहाँ पे क्या हुआ, कुछ हमारा मीटिंग हुआ वहाँ पे, हमने इसके बारे में ज़्यादा एनालिसिस नहीं कर पाया, तो वो एक मिस्टेक हुआ। नहीं तो हम इसको कभी भी अपने स्मॉल लीग टीम से नहीं हटाते और ना ग्रैंड लीग से हटाते। और सुंदर को भी अर्शदीप सिंह के जगह हमें रखना था वहाँ पे। एक दो हमसे मतलब ये वाला मैच में तो भाई साहब क्या ही बोलें, मुझे लग रहा है कि जान के अगर देखोगे ना, मतलब थोड़ा सा तो मिस्टेक हुआ है यहाँ पे, लेकिन थर्ड में ना ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो इंडिया अगर देखोगे ना, इंडिया के तरफ से अगर देखोगे, रोहित शर्मा 64 रन का पारी खेला, उसके बाद शुभमन गिल 35 रन और 44 रन बनाया अक्षर पटेल। बाकी किसी भी प्लेयर ने 20 रन 25 रन ऐसे भी नहीं बनाया। तो अक्षर पटेल ने 1 विकेट लिया, 3 विकेट लिया सुंदर ने और 2 विकेट लिया कुलदीप यादव ने। तो यहाँ पे भी स्पिनर ने विकेट लिया। पेसर्स ने अगर देखोगे सिर्फ सिराज ने विकेट लिया था और अर्शदीप सिंह पूरी तरीके से फ्लॉप था, पूरी तरीके से फ्लॉप था। उसके बाद रोहित शर्मा को भी 2 ओवर बॉलिंग मिला। अभी तो फिलहाल मैं देख रहा हूँ कि जब से गौतम गंभीर कोच बना है तब से रोहित शर्मा बॉलिंग करने लगा है, सूर्यकुमार यादव बॉलिंग करने लगा है, रिंकू सिंह बॉलिंग करने लगा है। मतलब जैसे ऑस्ट्रेलिया करता है, ऑस्ट्रेलिया वाला एकदम बिल्कुल फॉर्मूला अपना रहा है। एक तरीके से वो अच्छा भी है, एक तरीके से खराब भी है। अच्छा ये है कि सामने वाले जो प्लेयर है ना उनको पता नहीं चलता कि ये कैसा बॉलिंग करता है, क्योंकि कभी रोहित शर्मा ने बॉलिंग नहीं करा, तो वहां पे वो कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन अभी फिलहाल अगर देखोगे ना, अभी फिलहाल अगर आप देखोगे तो ओडीआई मैच में ये फॉर्मूला वर्क नहीं कर पा रहा है, ठीक है। T20I में वर्क किया था लेकिन ओडीआई मैच में ये फॉर्मूला वर्क नहीं कर पाया। तो यहाँ पे एक शर्मनाक हार देखने को मिला, टीम इंडिया 32 रन से ये मैच हार गया था।
उसके बाद लास्ट अगर देखोगे फर्स्ट ODI जो मैच खेला गया 2 अगस्त 2024, यहाँ पे भी अगर श्रीलंका का देखोगे सिर्फ 230 रन बनाया 8 विकेट गंवा के। और इसमें जो सबसे बड़ा जो हीरो था उसमें दुनीत था और हसरंगा था। भाई साहब सोचो, जब हसरंगा नहीं खेला तब टीम इंडिया के साथ इतना बुरा हाल हुआ। अगर हसरंगा खेलता तो फिर मुझे लग रहा है 150 रन पे ऑल आउट हो जाता। तो भाई हसरंगा रूल आउट है, रूल आउट हो गया था। अकेला धनंजय ने 1 विकेट और असलंका ने 3 विकेट लिया था। इधर से फिर से रोहित शर्मा ने एक 50 रन का पारी खेला, बाकी किसी भी प्लेयर ने कोई भी परफॉर्मेंस नहीं किया। जहां तक कि विराट कोहली से लोगों को उम्मीद था, ना फर्स्ट मैच में चला ना सेकंड मैच में चला। अक्षर पटेल ने 2 विकेट लिया, शिवम दुबे 1 विकेट लिया और 2 विकेट अर्शदीप सिंह ने लिया। ठीक है, सिराज ने भी 1 विकेट लिया था, यहाँ पे मेंशन नहीं किया, 1 विकेट को मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया। ठीक है, आगे से देखूंगा तो मेंशन कर दूंगा। तो ये था कुछ स्टोरी फर्स्ट ODI और सेकंड ODI का, तो आपको समझ में आ गया होगा। और मैं इसलिए इतनी अच्छी तरीके से समझा रहा हूँ ताकि जो मैच पूरा नहीं देखा होगा या जिसको जो टीम बना रहा होगा वो कंफ्यूज ना हो, और ये चीज़ आपको आपके जहन में रहना चाहिए। देखो भाई, इंडिया का मैच है तो आपके लिए ऑफर्स आते रहेगा। तो my11circle पे हम आपके लिए ऑफर लेके आ रहे हैं, ग्रैंड लीग खेलो। यहाँ पे भी शायद फर्स्ट प्राइज कुछ 25 लाख या कुछ है, जो कि आप सिर्फ 5 रुपये में 5 टीम बना सकते हो। ये आपको ऑफर दे रहा हूँ, मेरे तरफ से ऑफर है। इसका लिंक आपको पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट बॉक्स या तो डिस्क्रिप्शन में। 5 रुपया में, 5 रुपीज़ में 5 टीम बनाने का आपको मौका मिल रहा है। अब आप बोलोगे इसका चार्ज कितना है? इसका चार्ज है 245 रुपया। 245 रुपया में आप 5 टीम बना सकते हो। अब आपको 245 रुपया देना है या सिर्फ 5 रुपया देना है, ये आपके ऊपर है। तो आप बोलोगे यार मुझे 245 क्यों देना है? सिंपल सी बात है, जब 5 रुपये में 5 टीम बन रहा है 245 क्यों देना है? तो इसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में आपको my11circle का लिंक मिलेगा, आप लोग डाउनलोड कर लो। आप बोलोगे आप मेरे पास पहले से डाउनलोड है, तो पहले से अगर आपके पास डाउनलोड है तो फ़ायदा आपको नहीं मिलने वाला है। आपको दोबारा डाउनलोड करना पड़ेगा, दूसरे नंबर से लॉगिन करना पड़ेगा, मतलब अकाउंट बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो फिर ये फ़ायदा मिलेगा, न्यू यूजर के लिए है ये ऑफर्स। तो अगर इसका फ़ायदा उठाना चाहते हो तो फर्स्ट कमेंट डिस्क्रिप्शन में आपको my11circle का लिंक दे दिया हूँ, डाउनलोड कर लेना। बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, बहुत पुराना एप्लीकेशन है, आपने नाम सुना ही होगा। 1 रुपये में एक टीम, 5 रुपये में 5 टीम बना सकते हो। अगर आपको 2 टीम बनाना है तो भाई 2 रुपये आप ऐड करो, 5 टीम बनाना है 5 रुपये ऐड करो। और साथ में देखो फर्स्ट आते हो ना तो आपको जो कैश प्राइज मिलेगा वो तो मिलेगा, उसके साथ साथ आपको बता दूं, और हाँ एक चीज़ और फ़ायदा बता रहा हूँ, 245 रुपया जैसे आप नहीं लगा रहे हो उसे 5 रुपये लगा रहे हो, अगर आपके सारी टीम विनिंग जोन में रहा ना, फिर भी सोचो आपको 245 तो आपको आ ही रहा है ना, मतलब 240 रुपये का तो फ़ायदा मिल रहा है। और ग्रैंड लीग जीत जाओगे तो अच्छी बात है। बाकी देखो इंडिया वर्सेस श्रीलंका के मैच में फर्स्ट प्राइज में और ये बहुत सारे प्राइज भी है, SUV car है, बुलेट है, आईफोन भी है, 1500 का इंस्टेंट बोनस मिलेगा और 20% एक्स्ट्रा डिपॉजिट ऑफर भी मिल रहा है। अगर आप पहली बार डिपॉजिट करते हो ना, जितने भी करोगे उस पर 20% एक्स्ट्रा, जैसे कि 200 पे 240, 1000 पे 1200, ये भी फ़ायदा आपको मिलेगा, ठीक है। लेकिन इसको आपको स्मॉल लीग ग्रैंड लीग खेल के विड्रॉ करना पड़ेगा। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में दे दिया हूँ, डाउनलोड कर लेना। बात कर लेते हैं हम लोग playing 11 के बारे में। तो टीम इंडिया में क्या कोई चेंजेस होगा? क्योंकि भाई साहब टीम इंडिया 2 मैच अभी खेला और बहुत बुरा परफॉर्मेंस किया, ठीक है। तो चेंजेस होगा क्या आपको लग रहा है? मुझे जहां तक लग रहा है कि टीम इंडिया में शायद अगर हो तो एक दो चेंजेस देखने को मिल सकता है। वो क्या है कि बैटिंग में ज़्यादा चेंजेस नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि बैट्समैन भाई थोड़ा सा और मजबूत करना पड़ेगा। और शिवम दुबे मुझे लग रहा है कि खेलेगा, हो सकता है खेल सकता है, अगर ना खेले तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि सिराज के जगह खलील अहमद को मौका मिले, रियान पराग को मौका मिल सकता है। रियान पराग का थोड़ा सा चांस मेरे को लग रहा है कि रियान पराग को मौका मिल सकता है। हर्षित राणा को मौका मिला नहीं है अभी तक, हर्षित राणा को देखते हैं मौका मिलेगा नहीं मिलेगा, और देखते हैं इनमें से जो भी खेलेगा मैं आपको बताऊंगा आगे। बहुत ज़्यादा कोई चेंजेस लग नहीं रहा मुझे, रियान पराग खलील पे लग रहा है, थोड़ा खलील पे लग रहा है कि हो सकता है सिराज की जगह खेल जाए, रियान पराग हो सकता है कि शिवम दुबे के जगह खेल जाए, ठीक है। ये मेरे को एक चेंजेस लग रहा है और होता भी है, जैसे मैं सोचता हूँ ना वैसा कई बार होता भी है। और श्रीलंका की तरफ से कोई चेंजेस मुझे लग रहा है कि शायद ना हो, और अगर हुआ भी तो कोई स्पिनर हो सकता है कि एक और एक्स्ट्रा स्पिनर आ सकता है, जैसे कि हो सकता है थिक्साना आ जाए, देखते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं स्टैट्स के बारे में। तो टीम इंडिया कैसा परफॉर्मेंस करेगा? देखो रोहित शर्मा बहुत बढ़िया खेल रहा है, नो डाउट, कैप्टनसी पारी खेल रहा है और लोगों को यार अच्छा भी लग रहा है कि रोहित शर्मा एक अच्छा बेटर परफॉर्मेंस करके दिखा भी रहा है। भले टीम इंडिया नहीं जीता लेकिन परफॉर्मेंस तो रोहित शर्मा बढ़िया कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे 64 रन का पारी खेला, यहाँ पे 58, यहाँ पे 47, यहाँ पे 47, यहाँ पे 61, यहाँ पे 40 रन का पारी खेला। तो मुझे लग रहा है कि रोहित शर्मा आज सेकेंड इनिंग में अच्छा बैटिंग करेगा। सेकेंड इनिंग में आज रोहित शर्मा अच्छा बैटिंग करेगा, क्योंकि श्रीलंका जीत के ना, श्रीलंका बैटिंग कर रहा है हमेशा। तो टीम इंडिया अगर फर्स्ट बैटिंग किया तो मुझे लग रहा है रोहित शर्मा 20 से लेके 30 रन के बीच में आउट हो जाएगा। मतलब आज उतने अच्छे खास परफॉर्मेंस नहीं कर पाएगा, जिनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे आप एक रिस्क ले सकते हो, मेरा एक प्रिडिक्शन है। और उसका जो कहानी यही है कि भाई साहब 2 मैचों में बढ़िया खेला है, मुझे लग रहा है कि आज अगर जो बढ़िया खेलेगा वो विराट कोहली खेलेगा।
तो देखो, अगर आपने सेकंड ओडीआई में देखोगे तो मैं विराट कोहली का प्रेडिक्शन दिया था कि भाई साहब 50 प्लस रन बनाएगा, जहाँ तक कि 70 रन बनाएगा। वो वहाँ पे वर्क नहीं किया। मैं उसके लिए अब क्या ही बोलूँ, जब टीम इंडिया इतनी बड़ी टीम नहीं जीत पा रही है, जब विराट कोहली इतना बड़ा प्लेयर जब नहीं चल पा रहा है, तो भाई कई बार एक दो मैच में हमारा भी प्रेडिक्शन नहीं चलता, लेकिन आज चलेगा। आज विराट कोहली के बल्ले से 50 तो निकलेगा, ये तो खैर कंफर्म है। और हो सकता है कि अपना सारा गुस्सा निकाल के सेंचुरी भी लगा दे। तो भाई साहब देखो, इतना दिन अगर मेरा प्रेडिक्शन माने हो, T20I में भी देखोगे तो भाई साहब जो मैं तीसरे दिन जो प्रेडिक्शन दिए थे लाजवाब गया था, कई लोगों ने ग्रैंड लीग जीता था। उसी तरह विराट कोहली पे आज भरोसा दिखाना बहुत अच्छा है, कैप्टन जरूर बनाना, आज कम से कम 5 टीमों में कैप्टन जरूर बनाना, जहां तक कि 10 टीमों में भी बना सकते हो। विराट कोहली पे आज चांस मारो, कैप्टन बनाओ आंख बंद करके। और इसका परफॉर्मेंस देखोगे 2 मैचों में एवरेज परफॉर्मेंस है, बहुत ही बेकार नहीं है, लेकिन एवरेज परफॉर्मेंस है। लेकिन आज के मैच में शायद ये वाली परफॉर्मेंस या तो ये वाली परफॉर्मेंस करके दे सकता है, 101 रन वाला या तो 117 रन वाला या तो 51 रन वाला, मतलब देगा परफॉर्मेंस। और श्रीलंका के अगेंस्ट में क्या लाजवाब रिकॉर्ड है भाई विराट कोहली का, 63 और 57। अब रिकॉर्ड तो भाई अभी तक तो धरा के धरा रह रहा है, लोग तो रिकॉर्ड देख के ही कैप्टन या वाइस कप्तान बना रहा है या तो टीम में रख रहा है, लेकिन परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहा था, लेकिन आज करेगा, ठीक है। चलो अब बात कर लेते हैं शुभमन गिल। पिछले मैच में 35 रन 16 रन। अगर गिल फर्स्ट बैटिंग करता है ना आज तो ठीक ठाक खेलेगा गिल, ठीक है, मतलब 50 के आसपास मुझे लग रहा है ये पॉइंट देके जाएगा। केएल राहुल की बात करते हैं, फर्स्ट बैटिंग में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करेगा, आप आंख बंद करके उसको अपने टीम में रख लेना फर्स्ट बैट में। फर्स्ट बैट में केएल राहुल कम से कम नहीं तो 60 से प्लस पॉइंट देके जाएगा, लेकिन सेकंड बैट में केएल राहुल को ड्रॉप कर देना। सेकंड बैटिंग में केएल राहुल का शायद बैटिंग भी ना आ पाए, तो सेकंड बैटिंग में, और इसका 30-34 का एवरेज रिकॉर्ड है, वही 25-30 रन अगर मारेगा तो मारेगा, तो बस वहां पे। लेकिन ग्रैंड लीग में आज केएल राहुल को जरूर ट्राई करना, मुझे लग रहा है कि ड्रीम टीम का हिस्सा आज केएल राहुल होगा कंफर्म। तो मैं ग्रैंड लीग कम से कम 5 टीमों में, ये मेरा प्रेडिक्शन है, मैं आपको यहाँ पे 3 प्रेडिक्शन दे रहा हूं जो लाजवाब प्रेडिक्शन है। एक तो रोहित शर्मा जो कि 20 से 30 रन के बीच में आउट हो जाएगा, तो आप इसको ड्रॉप कर सकते हो। विराट कोहली आज बहुत ही खतरनाक करेगा, लगभग 70 से प्लस मुझे लग रहा है रन बनाएगा, नहीं तो 50 तो बनाएगा। तो ये एक लाजवाब है जिनको आप मैक्सिमम टीमों में कैप्टन बना सकते हो। और केएल राहुल को ग्रैंड लीग टीम में ट्राई कर सकते हो कम से कम 4-5 टीमों में, जो कि आपको ठीक ठाक अच्छा एवरेज मतलब बेटर पॉइंट देके चला जाएगा। तो ये था हमारा कुछ। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं श्रेयस अय्यर के बारे में। फर्स्ट बैटिंग में ये भी आपको नाराज नहीं करेगा आज, ठीक ठाक पॉइंट देके जाएगा फर्स्ट बैटिंग में। सेकंड बैटिंग में आप बिल्कुल ड्रॉप कर दो। तो जहाँ तक स्मॉल लीग में मैं इसको ड्रॉप ही कर रहा हूँ क्योंकि इसका बैटिंग नीचे है, ऊपर से 15 का एवरेज रिकॉर्ड इस वेन्यू पे और 48 का एवरेज रिकॉर्ड है श्रीलंका के अगेंस्ट में। श्रीलंका के अगेंस्ट में लाजवाब खेलता है। शिवम दुबे का चांस आज बहुत कम लग रहा है, मुझे लग रहा है शायद शिवम दुबे आज ना खेले, इसके जगह रियान पराग को मौका मिल सकता है, ठीक है। तो शिवम दुबे अगर खेला भी तो ये फ्लॉप ही रहेगा, तो और मुझे लग रहा है ये साथ खेले भी ना। बाकी 25 का एवरेज रिकॉर्ड इस वेन्यू पे, 1 विकेट। श्रीलंका के अगेंस्ट में 25 का एवरेज रिकॉर्ड है, 1 विकेट 2 मैच में। Axar Patel left arm orthodox spinner, अगर देखोगे तो 4 मैच में 5 विकेट और लाजवाब परफॉर्मेंस कर रहा है। 44 रन का पारी 1 विकेट, 33 रन का पारी 1 विकेट। सबसे सेफ कैप्टन यही है, स्मॉल लीग का सबसे सेफ कैप्टन, ठीक है, सबसे सेफ कैप्टन है क्योंकि ये आपको 1 विकेट 2 विकेट भी आज हो सकता है ले ले, 2 विकेट के आसपास आपको लेते हुए दिखाई देगा और कुछ हो सकता है 5-10 रन 15 रन बना दे। सुंदर की बात करते हैं, right arm off break bowler, 3 wicket लिया, 15 रन का पारी। उसके बाद देखोगे इस वेन्यू पे 2 मैच में 10 का एवरेज रिकॉर्ड है, 4 विकेट, ठीक है। तो सुंदर का कुछ रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। और देखो जीतेगा तो टीम इंडिया, ये तो खैर कंफर्म है, आज का मैच टीम इंडिया जीतेगा और मैच ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। तो सुंदर को भी रखो, एक कम से कम 1 से 2 विकेट जरूर लेगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह और मोहम्मद सिराज, ठीक है। कुलदीप यादव तो विकेट ले ही रहा है, स्पिनर है, ये तो खैर खेलेगा ही, तो ये तो इसके खाते में 2 विकेट आप इसके खाते में लिख लो। अगर पहले बॉलिंग किया तो 3 विकेट भी इसके खाते में लिख लो आज। उसके बाद मोहम्मद सिराज की बात करते हैं, अगर आज ये खेलता है मोहम्मद सिराज तो इसके खाते में भी आप 2 विकेट लिख लो। उसके बाद अर्शदीप सिंह की बात करते हैं, वैसे सिराज हर मैच में 1-1 विकेट ले रहा है, पावर प्ले में तो विकेट ले रहा है, आज हो सकता है कि ये थोड़ा सा मिडिल ऑर्डर में भी विकेट शायद ले जाए। 5 मैच में 9 विकेट। अगर ये नहीं खेलता तो इसके जगह खलील अहमद खेलेगा तो वो भी 2 विकेट लेगा, ठीक है। अर्शदीप सिंह की बात कर लेते हैं, इसका परफॉर्मेंस मैंने बोला भी था कि भाई उतने अच्छा जाएगा नहीं, और आज भी अगर ये विकेट लिया था तो 1 विकेट मुश्किल से, और नहीं लग रहा मुझे कि अर्शदीप सिंह खेलेगा, शायद मुझे लग रहा है शायद ना खेले अर्शदीप सिंह आज। और अगर खेलता है तो अच्छी बात है, इसके जगह हो सकता है खलील खेल जाए, हो सकता है सिराज को मौका दे दे और खलील के अर्शदीप सिंह की जगह खेल जाए, कुछ भी हो सकता है। बट अगर by the way Arshdeep Singh अगर खेला भी तो ये 1 से प्लस विकेट लेगा बस, ठीक है, आप ड्रॉप भी कर सकते हो। ऋषभ पंत, रियान पराग, रियान पराग का खेलने का ज़्यादा चांस है क्योंकि ये right arm leg break spinner है और स्पिनर का बहुत ज़्यादा बोलबाला है, तो ये खेल सकता है। और ये अगर खेलता है तो हो सकता है इसको बॉलिंग मिलेगा 4 से 5 ओवर, तो ये 1 से प्लस विकेट ले सकता है, जो कि आपको ग्रैंड लीग में आपके लिए एक बढ़िया आपके लिए पॉइंट हो, मतलब बढ़िया एक आपके लिए पिक हो जाएगा रियान पराग, जो कि इंपॉर्टेंट होगा और खेलने का पूरा चांस मेरे को लग रहा है रियान पराग का। ऋषभ पंत की बात कर लेते हैं, अगर टीम इंडिया फर्स्ट बैटिंग करता है तो हो सकता है कि ऋषभ पंत को मौका दे, देखते हैं। हर्षित राणा की बात करते हैं, इसको अभी तक मौका मिला नहीं, पूरा सीरीज में बिठा के रखा, T20I में भी, यहाँ पे भी। तो हर्षित राणा देखते हैं बॉलिंग देता है नहीं देता है, लेकिन इसका IPL का रिकॉर्ड बढ़िया था, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं खलील अहमद का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, 2-2 विकेट लिया है और 11 मैच में 15 विकेट, तो ये अगर खेला तो 2 विकेट लेके देगा आपको, ठीक है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं पाथुम निशांका, 0 पे डक आउट हो गया था, मैंने बोला भी था कि ये आउट होगा, फ्लॉप रहेगा, फ्लॉप भी हुआ था। 24 का एवरेज रिकॉर्ड है टीम इंडिया के इसमें और इस वेन्यू पे 33। फर्स्ट बैटिंग किया तो निशांका चलेगा आज, कम से कम 30-35 रन बनाएगा। सेकंड बैटिंग में ये पूरी तरीके से फ्लॉप रहेगा, सेकंड बैटिंग में ये पूरी तरीके से फ्लॉप रहेगा, ठीक है। तो फर्स्ट बैटिंग में ये ठीक ठाक करेगा, सेकंड बैटिंग में पूरी तरीके से फ्लॉप रहेगा। अब इसका फर्नांडो की बात कर लेते हैं, ये पूरी तरीके से फ्लॉप रहेगा। पिछले मैच में भले ये धीरे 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 करके 40 रन बना दिया था, लेकिन आज ये धीरे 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 इसके नहीं चलेगा, क्योंकि मुझे लग रहा है जहां तक कि टॉस जीत के आज टीम इंडिया बैटिंग करेगा और कहीं ना कहीं बैटिंग करके टीम इंडिया कम से कम 300 प्लस रन बनाएगा, और 300 प्लस रन बनाए तो वहां पे अब इसका फर्नांडो और निशांका का निकल जाएगा वहां पे, मतलब क्या हवा, और ये दोनों हो सकता है कि जल्दी आउट हो जाए। तो ये एक बड़ा आपके लिए है कि आप इसको ड्रॉप करते हो। आज मेंडिस को जरूर रखना, कुशल मेंडिस, ये इंपॉर्टेंट होगा आज के मैच में। पिछले मैच में भी 30 रन बनाया था, आज भी ये बनाएगा कि ये कम से कम 40 से प्लस पॉइंट देके जाएगा, जो कि इसका 50 का एवरेज रिकॉर्ड इस वेन्यू पे, और आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देके जाएगा, तो बेटर ऑप्शन है। सदीरा समा विक्रमा की बात करते हैं, मुझे लगा ये ड्रीम टीम में आ सकता है, बस अब कितना पॉइंट देगा वो मैं इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मुझे लग रहा है ये ड्रीम टीम में आएगा क्योंकि ये टेक्निकल प्लेयर है, भले 2-3-4 मैचों से चला नहीं है, लेकिन कई मैचों में ये बीच बीच में कई मैच में ये चल जाता है। तो मुझे लगा हो सकता है ये सारे फ्लॉप हो तो ये थोड़ा सा आपको एवरेज परफॉर्मेंस करके दे, तो ग्रैंड लीग में 2-3 टीमों में ट्राई करना। बाकी असलंका तो खैर है ही, सबके टीमों में होगा आप, क्योंकि बॉलिंग भी करता है ऊपर से बैटिंग करता है, तो ये तो आपके मैक्सिमम टीमों में रहना चाहिए। ये आपको कम से कम नहीं तो 70 से के आसपास ये पॉइंट देके जाएगा। और हाँ, दोनों मैचों में 3-3 विकेट लिया, 25 रन 14 रन का पारी भी खेला। बाकी टीम इंडिया के अगेंस्ट में 6 विकेट लिया 11 मैच में, इस वेन्यू पे 11 मैच में 11 विकेट और 50 का एवरेज रिकॉर्ड है इस वेन्यू का, तो बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है असलंका का। इसको कैप्टन वाइस कप्तान भी अगर आप चाहते हो बना सकते हो, जहाँ तक कि वाइस कप्तान तो बना ही सकते हो, क्योंकि आज बैटिंग ठीक ठाक करेगा। आज बॉलिंग से भले ये 3 विकेट ना ले, 1 विकेट या 2 विकेट लेगा, लेकिन बैटिंग से आपको ठीक ठाक, मतलब कैप्टन के लिए ये भी ठीक है। उसके बाद जो जनित की बात कर लेते हैं, इसका रिकॉर्ड उतने खास नहीं है, लेकिन इस वेन्यू पे बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है, 50 का एवरेज रिकॉर्ड है और इंडिया के अगेंस्ट में 16 का एवरेज रिकॉर्ड है, ठीक है। तो बॉलिंग से तो उम्मीद ज़्यादा मत रखना, बैटिंग से वही 20 से 25 रन हो सकता है ये बना दे, बस इससे ज़्यादा नहीं। कमिंडू मेंडिस पिछले मैच में बहुत बढ़िया खेला, 40 का एवरेज, 40 रन बनाया, एक मैच खेला टीम इंडिया के अगेंस्ट में। बाकी इसका रिकॉर्ड वैसे है नहीं बढ़िया, ये चीज़ मैं बता दे रहा हूँ, तो ये फ्लॉप रहेगा, ठीक है, फ्लॉप, ठीक है, ये फ्लॉप रहेगा सिलेक्शन। दुनित की बात कर लेते हैं, लेफ्ट आर्म स्पिनर, पिछले मैच में अगर देखोगे विकेट बिल्कुल नहीं लिया इसने। उसके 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 सेकंड में देखोगे तो भाई साहब इसने सबसे ज़्यादा पॉइंट दिया था, दुनित ने सबसे ज़्यादा पॉइंट दिया था फर्स्ट ओडीआई में। सेकंड ओडीआई में सिर्फ इसने 40 रन का पारी खेला, विकेट बिल्कुल नहीं लिया, क्योंकि आपने देखा होगा जाफरी जो था वनडे से उसने 6 विकेट लिया और असलंका ने भाई 3 विकेट लिया, तो मौका ही नहीं मिला और दुनित वैसे भी कुछ ज़्यादा कर नहीं पाया। तो भाई आज कैप्टन मत बना देना, मैं आपको बता देना हूँ, दुनित को आज कैप्टन मत बना देना, अगर आप बनाओगे बहुत पछताओगे। दुनित को टीम में रख लेना, क्योंकि मुझे लग रहा है कि शायद ये एक विकेट ये ले जाए और उससे ज़्यादा ये कुछ नहीं कर पाएगा। तो बहुत बड़ा प्लेयर को मैं बता रहा हूँ भाई साहब, जो कि उतने खास परफॉर्मेंस नहीं करेगा, ऑलमोस्ट समझो कि फ्लॉप, ठीक है। बाकी 8 मैच में देखोगे 14 विकेट लिया है और टीम इंडिया के अगेंस्ट में 7 मैच में 7 विकेट। लेकिन जहां तक कि अगर आप चाहो तो ग्रैंड लीग में सारे टीमों में ड्रॉप मत करना, 5 टीम में इसको रखना, 5 टीम में इसको ड्रॉप करना, और स्मॉल लीग टीम में खैर रखना ही रखना भाई, हाँ आंख बंद करके रख लेना, क्योंकि अगर बाय the way क्योंकि स्पिनर को हेल्प मिल रहा है और पहले मैच में भी इसने विकेट लिया था, तो क्या पता किस्मत अगर आपका खराब हो और 2-3 विकेट ले जाए, इसलिए स्मॉल लीग से बिल्कुल ड्रॉप मत करना। मैं ग्रैंड लीग का प्रेडिक्शन दे रहा हूँ। जेफरी की बात कर लेते हैं तो इसको आज बहुत लोग कैप्टन भी बनाएगा, क्योंकि टीम इंडिया के अगेंस्ट में इसने 6 विकेट लिया। इसके लिए एक भाई साहब क्या ही बोलें, एक बहुत बड़ा हैप्पी मोमेंट होगा और पूरा श्रीलंका खुशियां मना रहा होगा जेफरी के लिए। तो अगर जेफरी की बात करते हैं, पहले मैच खेला, पहला मैच तो इसमें ये खेला नहीं था, इसकी जगह हसरंगा खेला था, Hasaranga rule out. Second match में सीधे 6 विकेट ले लिया इसने, ठीक है, और टीम इंडिया को पूरी तरीके से धराशायी कर दिया। Right arm leg break bowler, ठीक है, स्पिनर है। 4 मैच में 8 विकेट इस वेन्यू पे, रख लो टीम में, क्योंकि पहले जब अभी रिसेंटली इसने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस किया तो कुछ ना कुछ तो विकेट लेगा ही लेगा। तो मेरे अकॉर्डिंग ये 2 विकेट मुझे लग रहा है लेगा, क्योंकि जीतेगा टीम इंडिया, इसलिए मैं 2 विकेट बोल रहा हूँ। श्रीलंका नहीं जीतेगा, टीम इंडिया जीतेगा। अखिला धनंजय की बात कर लेते हैं, ये एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर हो सकता है आज के मैच में, ये हो सकता है ट्रम्प कार्ड प्लेयर, ये आपको 50 से प्लस पॉइंट देके जाएगा। इसको लोग नहीं रखेगा टीम में, अब इसके साथ जा सकते हो, ठीक है। फर्नांडो की बात कर लेते हैं, ये फ्लॉप रहेगा, ठीक है, ये फ्लॉप रहेगा। चलो इसके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, एक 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 विकेट ले रहा है और क्या ही आज तो वो भी नहीं लेगा। यहाँ पे एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर आपके लिए अखिला धनंजय है, जो कि 50 से प्लस पॉइंट देके जाएगा। मुझे लगा है आज ये बैटिंग ठीक ठाक करेगा और हो सकता है कि एक विकेट भी ले ले, ठीक है।
बाकी अगर देखो यहाँ पे अगर खेलता है तो चमीका खेलता है तो इंपॉर्टेंट है। 6 मैच में 122 रन, 30 का एवरेज रिकॉर्ड है, 5 विकेट। 9 मैच में 46 का एवरेज रिकॉर्ड है, 6 विकेट, बढ़िया रिकॉर्ड है। खेले तो आप देख लेना, जीएल में ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड स्मॉल लीग में भी। मधुशंका की बात करते हैं, एन मधुशंका, इसका एवरेज परफॉर्मेंस है। सिराज को मौका मिला, ज़्यादा कुछ किया नहीं तो ये खेलेगा नहीं शायद। दिलशान मधुशंका अगर खेलता तो टीम इंडिया के अगेंस्ट में इसका बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, 2 मैच में 6 विकेट लिया है, 2 विकेट इसके खाते में आप लिख लो। पथिराना इंजर्ड है, ये तो खेल ही नहीं रहा है, 4 मैच में 5 विकेट। और थिक्साना की बात कर लेते हैं, इसका तो रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है इस वेन्यू पे, ये भी नहीं खेल रहा है, 9 मैच में 17 विकेट। अगर ये खेलता है, शायद हो सकता है 1-2 चेंजेस करे और ये खेले तो इसके खाते में भी आप 2 विकेट लिख लो और खेल सकता है ये। प्लेयर बैटल, रोहित शर्मा को भाई दिलशान मधुशंका ने आउट किया, अखिला धनंजय ने केएल राहुल को आउट किया है, मेंडिस को सिराज ने 4 बार आउट किया है, और निशांका को अक्षर पटेल ने 2 बार और मोहम्मद सिराज ने 4 बार आउट किया, अब इसका फर्नांडो को, ठीक है। लेकिन ये वाली भाई जा कहाँ रहा है, सिराज ने दोनों ओपनर को आउट किया लेकिन अभी फिलहाल एक ही ओपनर को आउट कर पा रहा है, ठीक है। तो प्लेयर बैटल में काम सिर्फ सिराज वाला कर रहा है। अब यहाँ पे टीम की बात कर लेते हैं। देखो मैंने टीम जो बनाया है ना, आप एक बार देखो टीम अगर देखोगे, मैंने कैप्टन अक्षर पटेल को बनाया है और वाइस कप्तान मैंने बनाया है विराट कोहली को। आज मैं विराट कोहली पे थोड़ा सा भरोसा कर रहा हूँ, जता रहा हूँ। पिछले मैच में मैंने कैप्टन बना के दिया था और भाई साहब ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस किया नहीं, उसके लिए क्या ही बोले। जब टीम इंडिया 240 रन को भी डिफेंड नहीं कर पाया, ऑल आउट हो गया, तो भाई होता है। लेकिन आज मुझे लग रहा है कि विराट कोहली का परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। रोहित शर्मा पे मैं थोड़ा रिस्क ले सकता हूँ आज, अब देखते हैं रोहित शर्मा, लेकिन मुझे लग रहा है कि सेकंड बैटिंग में रोहित शर्मा हो सकता है कि और बढ़िया खेल जाए। फर्स्ट बैटिंग में रोहित शर्मा पे मैं रिस्क थोड़ा सा आज ले सकता हूँ, आज मुझे थोड़ा सा लग रहा है। बाकी देखो यहाँ पे मैंने देखो सारे स्पिनर को रखा है जो कि एक बेटर परफॉर्मेंस कर रहा है। और कई बार ऐसा होता है, मैं आपको बता रहा हूँ, ग्रैंड लीग जीतने का एक बहुत बड़ा मूल मंत्र है, जो प्लेयर हर मैच में कंटिन्यू परफॉर्मेंस कर रहा है और पिच भी सेम प्लेयर को सपोर्ट कर रहा है, जैसे कि स्पिनर को पूरी तरीके से कोलंबो में स्पिनर का पूरा बोलबाला रहता है, ठीक है। तो बताता हूं, ये सारे प्लेयर आपको मैक्सिमम सबके टीमों में होगा, कैप्टन वाइस कप्तान भी बनाएगा लोग। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि 2 मैचों में जो प्लेयर ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया वो तीसरे मैच में बहुत बुरी तरीके से परफॉर्मेंस करता है। तो भाई साहब किसी किसी टीमों में आप ड्रॉप करके भी चलना है तीनों को, अगर ऐसा हो गया ना तो आप महा जैकपॉट जीत सकते हो। लेकिन बट सिर्फ 1 से 2 टीमों में करना, अगर आप 10 टीम बना रहे हो तो 1 से 2 टीमों में करना, ठीक है। बाकी मैक्सिमम टीमों में रखो। देखो यहाँ पे मैंने जो टीम बनाया टीम इंडिया के फेवर में, सिराज को रखा हूँ, कुलदीप यादव को रखा हूँ। हो सकता है कि सिराज ना खेले, इसके जगह अगर बाय the way अगर रियान पराग खेलता तो मैं रियान पराग को रखूंगा, या खलील अहमद खेलता तो खलील अहमद को रखूंगा, ठीक है। बाकी मुझे शिवम दुबे लग रहा है शायद आज ना खेले, ठीक है।
और बाकी देखो कैप्टन मैंने अक्षर पटेल को बनाया क्योंकि देखो ये ऑलराउंडर है, बैटिंग भी से भी बैकअप थोड़ा सा देके जा सकता है और बॉलिंग तो कर ही रहा है तो, और विराट कोहली को वाइस कप्तान। ओके, बाकी अगर आप चाहो तो कुलदीप यादव को भी कैप्टन बना सकते हो या विराट कोहली, अगर इंडिया पहले बैटिंग करता है तो विराट कोहली को भी कैप्टन आज बना सकते हो, आराम से बना सकते हो, क्योंकि मुझे लग रहा है विराट कोहली आज एक बढ़िया आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करेगा जैसे श्रीलंका के अगेंस्ट में करते आ रहा था। दो मैचों में भले नहीं किया, उसके पहले अगर आप देखोगे सेंचुरी वेंचुरी भी बहुत कुछ लगाया है। तो यहाँ पे मेरा जो प्रेडिक्शन है सिंपल सिंपल सबसे पहला प्रेडिक्शन है कि टीम इंडिया आज का मैच जीतेगा और कम से कम नहीं तो 95% मैं बता रहा हूँ टीम इंडिया जीतेगा, ठीक है। 5% चांस है श्रीलंका का। और टीम इंडिया अपने प्राइड के लिए जीतेगा क्योंकि पहला मैच ड्रॉ हुआ था, दूसरा मैच श्रीलंका ने जीता, तो ये वाला मैच अगर टीम इंडिया जीतता है तो मैच ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। मैच ड्रॉ हो जाएगा तो वहां पे टीम इंडिया अपने प्राइड के लिए जीतेगा, क्योंकि जब देखो अभी 3 मैच का T20I series हुआ था, कितनी बुरी तरीके से श्रीलंका को हराया है, जबकि वहां पे विराट कोहली भी नहीं खेल रहा था, रोहित शर्मा भी नहीं खेल रहा था, और जबकि ये दोनों इतने बड़े दिग्गज प्लेयर आने के बावजूद भी टीम इंडिया का हार इतनी बुरी तरीके से हार हुआ, तो वहां पे कहीं ना कहीं थोड़ा सा कुछ ना कुछ परिवर्तन होगा और वहां पे बेटर परफॉर्मेंस करेगा आज टीम इंडिया का बैट्समैन। आज टीम इंडिया का बैटिंग डिपार्टमेंट बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है और श्रीलंका के बॉलर उतने खास नहीं करेगा, ठीक है। ये मेरा प्रेडिक्शन है। बाकी कैप्टन अक्षर पटेल और वाइस कप्तान बनाया हूं मैं विराट कोहली को। अगर इनमें कोई चेंजेस होता है तो फाइनल टीम मैं Telegram पे देता हूं, Telegram का लिंक वीडियो के पहले कमेंट बॉक्स में पिन करके आपको दे दूंगा, आप आराम से क्लिक करके हमारे Telegram ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन हो जाना। और टीम फ्री रहता है, पिच रिपोर्ट भी मिलता है, वो आपको playing 11 भी मिलता है, सब कुछ आपको Telegram पे मिलता है, ठीक है। ये आखिरी मैच है टीम इंडिया का, हो सकता है इसके बाद मतलब आखिरी मतलब श्रीलंका के साथ, और उसके बाद फिर टेस्ट है, अभी काफ़ी दिन के बाद मैच है, ठीक है। और मैं जाते जाते एक चीज़ और बोल दे रहा हूँ कि कुछ दिन तक हमारे वीडियो नहीं आएंगे क्योंकि इंटरनेशनल मैचेस नहीं है, और आपको पता है कि हम इंटरनेशनल मैचेस का ही वीडियो बनाते हैं, तो वेट करना, इंतज़ार करना। और इस मैच में हम लोग ग्रैंड लीग जीतेंगे, एक यादगार पल बनाते हैं। इस मैच में हम लोग ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग वन साइड जीत के एक यादगार पल बनाते हैं, ठीक है, ताकि हम लोग फिर कंटिन्यू जीत पाएँ, वन साइडेड कंटिन्यू हम लोग जीत पाएँ, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं, बस मैं आप लोग का सपोर्ट और सपोर्ट मांग रहा हूँ। सपोर्ट क्या करना है, सिर्फ दिल से आज के वीडियो में आप लोग लाइक करना है और 10,000 से प्लस लाइक करना है, बस। देखते हैं आप लोग दिल से कितना लाइक करते हो, कितना आप हमें सपोर्ट और कितना प्यार करते हो। देखो अच्छे वक्त में तो सबको साथ देता है, बुरे वक्त में कितने लोग साथ देते हो, ये चीज़ मैं देखना चाहता हूँ। और कमेंट जरूर करना क्योंकि ये आखिरी गिवे है, इसके बाद शायद गिवे बंद हो जाएगा, फिर आईपीएल में हो सकता है स्टार्ट हो। तो आखिरी गिवे है, गिवे 4 लोगों को मिलेगा बोर्ड का एयर ड्रॉप। तो सिर्फ कमेंट करने का, आप जितना कमेंट कर सकते हो नीचे। बाकी अगर आप हमारे फैमिली का पार्ट बनना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ओके। और बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन भी आप दबा सकते हो। मिलते हैं स्टूडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। ऐसे ही आप लोग खुश रहो। और देखो, मैं तो दिल से मेहनत करता हूँ, अपना प्रेडिक्शन भी दिल से देता हूँ। कई बार हमारे सही भी जाते हैं, कई बार हमारे गलत भी जाते हैं। तो ये फैंटेसी है, हार जीत सही गलत चलते रहता है। तो यहाँ पे ना आपको बता रहा हूँ, वीडियो तो बहुत कोई बनाता है, लेकिन आप देखोगे मेरा थोड़ा सा लॉन्ग वीडियो इसलिए होता है क्योंकि मैं बहुत दिल से आप लोग से बातें करता हूँ और जो मेरे दिमाग में होता है, जो मेरा एनालिसिस होता है, क्योंकि मैं 2018 से फैंटेसी खेलते आ रहा हूँ, मैं देखते आ रहा हूँ, बहुत कुछ चेंजेस हुआ बहुत तरीके से, तो वो मैं सब दिल खोल के बताता हूँ। बस यही मेरे अंदर में है, इसलिए आप लोग प्यार भी देते हो, इसलिए सपोर्ट भी करते हो। और आप लोगों को पता है कि भाई अगर 2 मैच हराता है तो तीसरे मैच में हम लोग कमबैक भी करते हैं, और अगर हम 10 मैच भी लगातार हारते हैं तो हम 10-20 मैच कंटिन्यू जीतते भी हैं। ये हमारे नाम पे ही रिकॉर्ड है। हम 10 मैच अगर कंटिन्यू आपको हरा सकते हैं तो 20 मैच हम कंटिन्यू जीत भी सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे प्यार बनाते रहना। मिलते हैं स्टूडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
इस गेम में वित्तीय जोखिम की संभावना शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया जिम्मेदारी से और अपने जोखिम पर खेलें।